नटराज मंदिर चिदम्बरम की पूरी जानकारी। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम नटराज मंदिर के बारे में जानने वाले हैं। ये नटराज मंदिर भारत के दक्षिणी राज्य तमिलनाडु के चिदम्बरम में स्थित है। इस मंदिर में भगवान शिव के नृत्य करते हुए तांडव वाला प्रतिमा को स्थापित किया गया है। इस मंदिर के हर एक भाग में भगवान शिव के अनेकों स्वरूपों को नक्काशा गया है। यह मंदिर देखने में काफी ज्यादा आकर्षक लगता है। यहाँ पर लोग विजिट करने दक्षिणी भारत के अलावा भारत के अन्य क्षेत्रों से भी काफी अधिक संख्या में आया करते हैं। नटराज मंदिर तमिलनाडु राज्य के चिदम्बरम में स्थित भगवान शिव को समर्पित एक हिंदू धर्म से जुड़ी पौराणिक धार्मिक स्थल है। यह मंदिर भगवान शिव के नटराज रूप को समर्पित है। इस नटराज मंदिर को इस तरह से निर्मित किया गया है कि इसके हर एक भाग में भगवान शिव के अनेकों स्वरूप को देखा जा सकता है। यहाँ लोग दक्षिण भारत के अलावा भी काफी अधिक संख्या में भारत के अन्य क्षेत्रों से भी आया करते हैं। इस मंदिर का सभागार हजार से भी अधिक स्तंभों पर टिका हुआ है। इस मंदिर के शिखर पर एक कलश है जो कि सोने के हैं। इस नटराज मंदिर से जुड़ी पूरी जानकारी जानने के लिए आप हमारा यह वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखें। चलिए हम अपने इस वीडियो में अब आगे की ओर बढ़ते हैं। नटराज मंदिर का इतिहास। चिदम्बरम नटराज मंदिर भारत के दक्षिणी राज्य तमिलनाडु के चिदम्बरम के मध्य में स्थित है। चिदम्बरम नटराज मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। तमिलनाडु राज्य में स्थित चिदम्बरम नटराजन मंदिर एक हिंदू धर्म की प्रमुख मंदिर है। ये चिदम्बरम मंदिर तकरीबन 40 एकड़ के बड़े क्षेत्र में फैला हुआ भगवान शिव नटराज और गोविंदराज पेरुमल को समर्पित एक ऐतिहासिक और प्राचीन मंदिर है। इस नटराज मंदिर की इतिहास मुख्य रूप से स्पष्ट नहीं है, लेकिन फिर भी ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है कि इस नटराज मंदिर का निर्माण चोल वंश के द्वारा करवाया गया था। फिर कुछ सालों के उपरांत इस मंदिर के बनावट में बदलाव करते हुए पुनः निर्माण पल्लव विजयनगर पांड्या वंश के राजाओं द्वारा करवाया गया। विजयनगर के शासकों के द्वारा मंदिर के उत्तरी गोपुरम में कृष्णदेव राय की प्रतिमा को भी स्थापित किया गया। 18वीं शताब्दी के दौरान मैसूर के राजा इस नटराजन मंदिर को अपने किले के रूप में उपयोग किए थे। चिदम्बरम नटराजन मंदिर की वास्तुकला। चिदम्बरम के नटराज मंदिर की वास्तुकला के बारे में बात करें तो इस मंदिर में कुल नौ द्वार देखा जा सकता है, जिनमें चार द्वार पर ऊंचे गोपुरम बने हुए हैं। इस मंदिर के पूर्वी पगोड़ा में भारतीय नृत्य शैली के भारतनाट्यम की संपूर्ण 108 मुद्राओं को दिखाया गया है। इस नटराज मंदिर का परिसर तकरीबन 40 एकड़ के बड़े क्षेत्रों में फैला हुआ है। इस मंदिर के तकरीबन सभी भागों पर भगवान शिव के अलग अलग अन्य अनोखों रूपों को दिखाया गया है। इस मंदिर में भगवान शिव के नटराज अवतार की मूर्ति को स्थापित किया गया है। इस मंदिर की वास्तुकला भारत के शानदार आर्किटेक्चर वाले स्मारकों में से एक है।
यहाँ पर कई हॉल और गोपुरम को कलात्मक तरीके से भव्य दर्शाते हुए खूबसूरत बनाया गया है। इसमें इस मंदिर के आस्था और दीवारों पर की गई खूबसूरत कलाकृतियां और नक्काशी देखने में काफ़ी ज़्यादा अद्भुत एवं आकर्षक लगती हैं। इस नटराज मंदिर में कई कांस्य प्रतिमाएं भी हैं। इस मंदिर का सभागार हजार से भी अधिक स्तंभों पर टिका हुआ है। इस गोपुरम के मूर्तियों में कई अलग अलग प्रकार के चित्रकारी का अंकन किया गया है। इस नटराज मंदिर के शिखर पर एक सोने का कलश भी है। नटराजन मंदिर का खुलने एवं बंद होने का समय। नटराज मंदिर का खुलने एवं बंद होने का समय भी निर्धारित किया गया है। यह मंदिर सुबह पाँच बजे बजे खुलता एवं दोपहर बारह बजे बजे बंद हो जाता है। पुनः शाम में यह मंदिर चार बजे बजे खुलता है एवं रात दस बजे बजे बंद हो जाता है। इस मंदिर में इसी समय के बीच सभी गतिविधियां की जाती है। वैसे इस मंदिर का खुलने एवं बंद होने का समय पूरे साल के अलग अलग सीजन के के अनुसार बदलाव भी थोड़ा बहुत होता रहता है। इस चिदम्बरा नटराज मंदिर में प्रतिदिन छह पूजा की जाती है। नटराजन मंदिर का प्रवेश शुल्क। तमिलनाडु राज्य के चिदम्बरम में स्थित इस नटराज मंदिर में किसी भी व्यक्ति के जाने के लिए कोई भी प्रवेश शुल्क नहीं लिया जाता है, क्योंकि यह एक धार्मिक स्थल है, इसलिए आप यहां पर बिना किसी प्रवेश शुल्क दिए ही इस मंदिर को विजिट कर सकते हैं। चिदम्बरम नटराज मंदिर में मनाए जाने वाले त्योहार। चिदम्बरम के नटराज मंदिर में मनाए जाने वाले उत्सव और त्योहारों के बारे में बात करें तो यहाँ पर दो वार्षिक ब्रह्मोत्सवों का त्योहार मनाया जाता है। इसी दिन सड़क पर देवताओं के रंगीन जुलूस निकाले जाते हैं। ये त्योहार 15 दिसंबर से 15 जनवरी के बीच आयोजित किया जाता है। इस नटराज मंदिर में शिवरात्रि के दौरान भी भक्तों की काफ़ी अच्छी खासी भीड़ देखी जाती है। आप अगर इस मंदिर में अच्छी खासी चहल पहल देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आयोजित होने वाले त्योहार के दौरान इस मंदिर को विजिट कर सकते हैं। नटराजन मंदिर घूमने जाने का अच्छा समय। चिदम्बरम के इस नटराज मंदिर को विजिट करने के बारे में बात करें तो आप यहाँ पर वैसे तो जब भी आपको समय मिले आप पूरे साल में कभी भी जाकर इस मंदिर को विजिट कर सकते हैं, लेकिन गर्मी के मौसम में यहाँ तापमान में काफ़ी बढ़ोतरी देखी जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जाने वाले लोगों को थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए लोग गर्मी के दौरान भी जाते हैं तो इस मंदिर को लोग सुबह या शाम में विजिट करना पसंद करते हैं। इसके अलावा अगर इस नटराज मंदिर को विजिट करने का अनुकूल समय के बारे में बात करें तो ये समय सितंबर से फरवरी के बीच के समय को माना जाता है। इसके अलावा इस चिदम्बरम के नटराज मंदिर को विजिट करने का अच्छा समय यहाँ पर मनाए जाने वाले उत्सव या त्योहार के दौरान के समय को माना जाता है। नटराज मंदिर के आसपास के प्रमुख पर्यटन स्थल। नटराज मंदिर को अगर आप विजिट करने के लिए जा रहे हैं तो आप इसके नज़दीकी कुछ मुख्य पर्यटन स्थलों को भी विजिट कर सकते हैं। यकीनन आपको ये स्थान भी जरूर पसंद आएंगे। नटराज मंदिर के नज़दीक की मुख्य पर्यटन स्थल निम्न है: काली मंदिर, शिवकामिमन मंदिर, तिल्लाई कलियम्मान मंदिर, चौथा परिनाथर मंदिर आदि। चिदम्बरम मंदिर के रोचक तथ्य। इस मंदिर का निर्माण द्रविड़ वास्तुशैली में किया गया है, जो दक्षिण भारत के मंदिरों में अद्वितीय एवं अप्रतिम है।
यह मंदिर तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से 245 की मी दूर चेन्नई तंजावुर मार्ग पर स्थित है। शहर के मध्य में स्थित इस मंदिर का क्षेत्रफल 40 एकड़ 106 000 वर्ग मीटर है। इस मंदिर में भीतर जाने के लिए नौ दरवाजे बने हुए हैं, जिनमें से चार पर ऊंचे पगोडा या गोपुरम बने हुए हैं। इन गोपुरम में पूर्व, दक्षिण, पश्चिम और उत्तर की ओर सात स्तर हैं। इन गोपुरम के नीचे 40 फुट ऊंचे, पाँच फुट मोटे तांबे की पत्ती से जुड़े हुए पत्थर के चौखटे हैं। मंदिर का गर्भगृह लगभग 44 मीटर 144 फीट की ओर वाला एक वर्ग है। नटराज मंदिर के इसी भवन में गोविंदराज और पंदरीगावाली के मंदिर भी बने हुए हैं। मंदिर के शिखर पर बने कलश सोने के हैं और मंदिरों में परिक्रमा पथ, मंडपा के ढले हुए पठार और नटराज मंदिर के तीर्थ हॉल स्तंभों को नर्तकियों और संगीतकारों को दिखाते हुए उभरे चित्र बने हुए हैं। मंदिर के पूर्वी भाग में बने गोपुरम में भारतीय नृत्य शैली भरतनाट्यम की संपूर्ण 108 मुद्राएं चिन्हित हैं। मंदिर के भवन में एक सरोवर भी है, जिसे शिवगंगा कहते हैं। यह विशाल सरोवर मंदिर के तीसरे गलियारे में है, जो देवी शिवगामी के धार्मिक स्थल के ठीक विपरीत है। मंदिर के अंदर कई कांस्य की प्रतिमाएं मौजूद हैं, जो संभवतः दसवीं बारहवीं सदी के चोल काल की हैं। मंदिर के पूर्वी दिशा में एक कुआं है, जहां से मंदिर में पूजा के लिए जल लिया जाता है, जिसका नाम परमानंद कुभम चित सभई है। इस मंदिर की एक खास बात यह है कि यहाँ बने अधिकतर मंदिर रथ के रूप में बनाए गए हैं। मंदिर के दक्षिण गोपुरम में सोकेसियन थिरुनीलई एजुगोपुरम का निर्माण किया गया था, जिसका निर्माण पांड्य राजा द्वारा किया गया था, जिसकी पहचान छत पर बिखरे राजवंश की मछली प्रतीक की उपस्थिति से हुई थी। मंदिर के सभी गोपुर मुख्य रूप से कंगनी के सभी रास्ते को काटते हुए बड़े पत्थर के बने होते हैं। इसके ऊपर मंडप की परतों के साथ एक पत्थर, ईंट और प्लास्टर की संरचना है। इस मंदिर को लेकर यह मान्यता है कि भगवान शिव ने अपने आनंद नृत्य की प्रस्तुति इस जगह पर की थी। इस मंदिर में बनी शिव मूर्ति की सबसे खास बात यह है कि यहाँ मौजूद नटराज की प्रतिमा गहने और आभूषणों से लदी हुई है। ऐसी शिव मूर्तियाँ भारत में कम ही देखने को मिलती हैं। इस मंदिर की एक अनोखी विशेषता मुख्य देवता के रूप में भगवान नटराज की बेजल वाली छवि है। ये भगवान शिव को कुतुब भरतनाट्यम के गुरु के रूप में दर्शाता है और उन कुछ मंदिरों में से एक है जहां भगवान शिव का प्रतिनिधित्व क्लासिक एनिकोनिक लिंगम के बजाय एक मानवजनित मूर्ति द्वारा किया जाता है। मंदिर की कार का उपयोग साल में दो बार जुलूसों के लिए किया जाता है, जहां त्योहारों के दौरान इसे कई हजार भक्तों द्वारा खींचा जाता है। हिंदू साहित्य के अनुसार यह मंदिर उन पांच पवित्र शिव मंदिरों में से एक है, जो प्रकृति के पांच महत्वपूर्ण तत्वों का प्रतिनिधित्व करता है। चिदम्बरम मंदिर आकाश का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं आंध्र प्रदेश में कालहस्ती मंदिर वायु, थिरुवनायकवल जम्बुकेश्वरा जल, कांची एकाम्बरेश्वरा।